Hello guys, what's up? Hope you are doing fine. This is me Mir Waheed and today I am going to teach you about ecology and environment. Today's session will be based on MCQs, right? उसके बाद जब MCQ complete हो जाएगा आपको कमेंट्स में मेंशन करना है कि कितना स्कोर आया आपको और उसके साथ आपको ये सेशन कैसा लगा, ये ज़रूरी आपको लिखना है इसमें कमेंट बॉक्स में। दूसरी बात यह है कि मैं आपको 2-3 सेकंड्स दे दूंगा एमसीक्यू सॉल्व करने के लिए, तो आपको टिक करना है उसको, ठीक। ये लेक्चर जब कंप्लीट हो जाएगा तो कल हम आएंगे इकोनॉमी का नेक्स्ट पार्ट जो है इसमें डिस्कस करेंगे, उसी के साथ Ecology Environment भी चलता जाएगा। अब Bio-diversity पे हम चलेंगे फिर, अब जो Ecology Environment का जो भी टॉपिक आ जाएगा वो Bio-diversity से होगा, right. I am presenting this lecture through triple S, triple S having more than 1 lakh subscribers, right, as you all know. ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को शेयर करो और सब्सक्राइब भी करो सो that आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते जाएंगे। दूसरी बात यह है, लाइक भी किया करो। मैं वीडियोस को बीच में देखता हूँ तो व्यूज़ बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है, लेकिन लाइक बहुत कम होता है। ऐसा क्यों? ये आप क्यों करते हो फिर? ठीक है, तो लाइक भी किया करो साथ साथ, सो that हमें भी थोड़ा सा अच्छा लगेगा, राइट। चलो हम स्टार्ट करते हैं। मैं बहुत थक गया हूँ आज, मेरा आज बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट हो गया हूँ, but still I am making this video for you, right. कुछ एनर्जी नहीं है बचा दिन में। चलो हम स्टार्ट करते हैं विथ फुल एनर्जी के साथ, कंसंट्रेशन रखो आप, ठीक है। चलो आप फोकस रखो, हम क्वेश्चंस को करेंगे तो आप इसका आंसर कर पाओगे। Let us start. पहला question, the natural place of an organism और कम्युनिटी is known as. जो नेचुरल प्लेस होता है एक ऑर्गेनिज्म का, एक नेचुरल जगह जहां पर एक ऑर्गेनिज्म रहता है, उस जगह को क्या नाम दिया जाता है एक ऑर्गेनिज्म का या एक कम्युनिटी, उसको हम क्या नाम देते हैं? क्या उसको निश नाम देते हैं, बायोम नाम देते हैं, हैबिटेट नाम देते हैं, हैबिट नाम देते हैं? जल्दी बताओ। I hope आपने आंसर किया होगा। जो natural place of an organism जो होता है या dwelling, dwelling place of an organism, उसको हम हैबिटेट का नाम देते हैं। ज्यादा नहीं सोचना, इसको टिक करना है। निश क्या होता है? ये एक ऐसा सिचुएशन होती है, हम नहीं बोलेंगे ये प्लेस नहीं होता, निश प्लेस नहीं होता है। ये मैं आगे बताऊंगा, निश हमें पढ़ना है आगे, ठीक है, बायोम पे भी आगे आ जाएगा। तो अभी ये नेचुरल प्लेस जो होता है या ड्वेलिंग प्लेस जो एक ऑर्गेनिज्म का होता है या एक कम्युनिटी में होता है, उसको हम क्या नाम देते हैं, हम उसको हम हैबिटेट का नाम देते हैं। ये पहला क्वेश्चन था, राइट। I hope आपने ये ठीक किया होगा। Number second question, most important question SSB के लिए, ऐसे क्वेश्चंस हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं, इसको फाइव स्टार लगा दो। In an ecosystem the energy flow is always, ecosystem में एनर्जी फ्लो कैसा होता है? मैं बार बार, मैंने आपको बार बार बोला ये क्वेश्चन कि ये पूछ सकते हैं और आएगा भी एग्जाम में। कैसा होता है? वो होता है ऑलवेज, क्या होता है? Always unidirectional. I hope आपने सबने ठीक किया होगा। रीजन भी पता होना चाहिए यूनिडायरेक्शनल क्यों होता है। यूनिडायरेक्शनल इसलिए होता है क्योंकि जब प्लांट्स ट्रैप करते हैं सन एनर्जी, ठीक है, उसके बाद जब प्लांट्स फूड तैयार करते हैं उसको कौन खाता है? कंज्यूमर्स। उसके बाद सेकेंडरी कंज्यूमर्स, टर्शियरी कंज्यूमर्स। एक बार एनर्जी चली जाती है एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल पे, फिर वो वापस नहीं आने वाला, वो रिवर्स डायरेक्शन में नहीं आता है। इसी को बोलते हैं हम यूनिडायरेक्शनल, राइट। नेक्स्ट चलेंगे third, which type of food chain is it. ध्यान से देखो, ये फूड चेन स्टार्ट होता है डेड एनिमल से और एंड होता है स्नेक्स पे। बीच में क्या दिया है? ब्लो फ्लाई, मैगॉट, मैगॉट्स दिया है, फ्रॉग दिया है और स्नेक दिया है। ये फूड चेन है, ठीक है। लेकिन इसका पहला जो इसने दिखाया है वो है डेड एनिमल्स। इसका मतलब फूड चेन स्टार्ट होता है डेड एनिमल्स से। अब ऐसा फूड चेन कौन सा होता है जो डेड एनिमल से स्टार्ट होता है, आपको नाम बताना है। लेकिन इसने इनडायरेक्टली पूछा ऐसा क्वेश्चन, इसने नहीं लिखा है कि food chain started from dead, dead and decaying matter ना, इसने बोला डेड एनिमल्स, इसने वहां से ही चेन बना लिया है। अब आपको बताना ये क्या होता है। ये होता है, आपने किया होगा इसको टिक, I hope. इसका आंसर जो है that is detrital food chain, जिसको मैं मैंने आपको बोला था, क्या बोला था इसको? डिट्राइटिवोरस फूड चेन। अगर आपने नोट्स को अच्छे से पढ़ा होगा तो आपने वहां पर देखा होगा, राइट। चलो हम ग्रेजिंग का मतलब क्या होता है? जो ग्रास से स्टार्ट होता है, प्लांट से स्टार्ट होता है, उसको हम क्या नाम देते हैं? हम ग्रेजिंग फूड चेन, राइट। चलो let's move to the next point. जो मुझे इसका आंसर दे देगा इस क्वेश्चन का जो लिखा हुआ है वो हंड्रेड परसेंट क्वालिफाई करेगा JKSSB। JKSSB क्या हर एक एग्जाम क्वालिफाई करेगा जो भी आने वाले एग्जाम है, जो इसका आंसर मुझे दे सकता है। A very large ecosystem on land, land के ऊपर having distinct type of vegetation and wild life. इसको हम क्या नाम दें? एक ऐसा इकोसिस्टम लैंड के ऊपर जिसमें एक डिस्टिंक्ट टाइप ऑफ वेजिटेशन, एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ वेजिटेशन की बात की जा रही है और एक वाइल्ड लाइफ की भी बात की जा रही है। कहाँ पर हम मेजर फोकस करते हैं? वेजिटेशन के बेसिस पे हम कैटेगराइज करते हैं और वाइल्ड लाइफ के बेस पे कैटेगराइज करते हैं। उस एरिया का हम एक पर्टिकुलर वेजिटेशन होता है, उस एरिया में वाइल्ड लाइफ ही होता है। फिर जब नेक्स्ट एरिया में देखेंगे वहां पर कोई और वेजिटेशन होती है और कुछ वाइल्ड लाइफ होता है। इसी तरीके जैसे मैंने एक एग्जांपल दिया था आपको, जब हम कहाँ पर जाते हैं, अ, क्या बोलते हैं उसको, ट्रॉपिक्स, लोअर ट्रॉपिक्स पे होता है, लोअर लैटिट्यूड्स पे होता है, फिर अपर लैटिट्यूड्स पे होता है, या हिमालयाज पे होता है। आ रही बात समझ? हिमालयाज में हम होते हैं तो वहां पर मैंने आपको एक एग्जाम्पल बताया था कि किस तरीके से हम उस एरिया को आइडेंटिफाई करते हैं और उसको हम नाम क्या देते हैं। आई होप आपने किया होगा, उसको बायोम का नाम देते हैं। मैंने आपको बोला था बायोम का मतलब क्या होता है और किस बेसिस पे हम एक एरिया को बोलते हैं ये बायोम है, एक रीजन को हम बोलते हैं ये बायोम है, एक वेजिटेशन के टाइप पे बोलते थे और किस पे एक वाइल्ड लाइफ कौन सा है वहां पर, किस टाइप का वेजिटेशन है और किस रीजन में है, राइट। ये मैंने आपको बोला, बोला था, जिसने ठीक किया वो समझो कि वो क्वालिफाई हो गया एग्जाम में, राइट। Bio-diversity हम आगे लेकर आएंगे, बायोस्फीयर रिजर्व भी अच्छे से हम पढ़ेंगे, national park, wild life sanctuary जो भी होगा आगे हम अच्छे से पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अच्छा इसका आंसर ये है, ये ऑलरेडी बायोम है, ये इसी का है, ये यही है आंसर लेकर आया था मैं इसको। Next is flow of energy is unidirectional. वही से स्टेटमेंट दिया गया फ्लो ऑफ एनर्जी यूनिडायरेक्शनल है, इसका मतलब क्या है, व्हाट डज इट मीन, इसका मतलब क्या है, अब जल्दी बताओ। पहला इसका ऑप्शन है energy always flows from east to west. Second option है the energy of the autotrophs reaches back to the solar input. ठीक है, इसको थोड़ा सा मैं जूम करता हूं। और ऑप्शन सी बोल रहा है energy which passes to higher trophic levels does not come back to lower trophic levels. Option D जो है that is none of these. इसमें से बताओ आपका कौन सा है। इसका आंसर जो है आपने किया होगा, मैंने अभी बताया भी है, इसका आंसर सी है। इसका मतलब एनर्जी यूनिडायरेक्शनल का मतलब ये होता है जब एनर्जी पास होती है एक ट्रॉपिक लेवल से to next trophic level, that means from lower trophic level से हायर ट्रॉपिक लेवल जाता है। इस तरीके से जब लोअर से जाता है कहां पर, हायर पे, ये वापस नहीं आएगा फिर हायर से लोअर तक। ठीक है, इसी को हम बोलते हैं यूनिडायरेक्शन। क्वेश्चन आएगा कि यूनिडायरेक्शनल मतलब क्या होता है, आपको बोलना है जब एनर्जी ट्रांसफर होती है एक डायरेक्शन में, लेकिन किस डायरेक्शन से, आपको बोलना है from lower trophic level to higher trophic level, higher trophic level याद रखना, लोअर टू हायर होता है, ना कि हायर टू लोअर, इसको याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a food chain always starts with, food chain कहां से स्टार्ट होता है? फूड चेन का पहला स्टेप जो होता है वो क्या होता है? कहां से एक फूड चेन स्टार्ट होता है? क्या नाइट्रोजन फिक्सेशन मैंने कहीं पर बात की थी, डिकम्पोजिशन मैंने पहले बात की है, क्या मैंने रेस्पिरेशन का बोला है, क्या मैंने फोटोसिंथेसिस का बोला है? आप बताओ मुझे फूड चेन कहां से स्टार्ट होता है? <clears throat> जल्दी बताओ। फूड चेन स्टार्ट होता है जब पहले किसी के ऊपर डिपेंड हो, होता है, that means पहले फोटोसिंथेसिस हो जाएगा ना, ठीक है। जब फोटोसिंथेसिस हो जाएगा प्लांट्स क्या बनाएंगे, फूड बनाएंगे, फिर उसके ऊपर कोई आएगा उसके ऊपर फीड करेगा, ठीक है। तो आप बताओ क्या है, a food chain always starts with photosynthesis. ये आसान क्वेश्चन, इसमें इतना ज्यादा सोचना नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ो क्वेश्चन को। क्वेश्चन दिया है according to ten percent law, ten percent law के हिसाब से जो मैंने आपको समझा है, the energy available to each successive level is dash dash of previous level. Ten percent law हमें क्या बताता है, ये बोल रहा है कि एनर्जी अवेलेबल जो होती है सक्सेसिव लेवल्स के ऊपर एज कंपेयर, देखो ये पहला लेवल था, ये दूसरा लेवल हो गया, ये तीसरा लेवल हो गया, ठीक है। जो इसमें एनर्जी था पहले लेवल में, दूसरे लेवल में, तीसरे लेवल में, जो सक्सेसिव लेवल में एनर्जी किस तरीके से पहुंच जाता है, किस तरीके से एनर्जी ट्रांसफर होता है एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल पे, किस परसेंट से आपको बताना है। क्या one percent, ten percent, hundred percent, none of these. आपको ये पता ही होगा किस परसेंट से, दैट is ten percent से। जब एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल तक एनर्जी जाती है वो टेन परसेंट के हिसाब से जाता है। सपोज प्रोड्यूसर्स के पास जितनी भी एनर्जी उसका टेन परसेंट चला जाएगा, किसके पास, कंज्यूमर्स के पास, कंज्यूमर्स के बाद चला प्राइमरी कंज्यूमर्स के पास, फिर सेकेंडरी कंज्यूमर्स के पास कितना चला जाएगा, टेन परसेंट चला जाएगा, ठीक है। और सन से जितना भी एनर्जी, सन से सन से स्टार्ट नहीं होता है टेन परसेंट ला, टेन परसेंट ला होता है प्रोड्यूसर से स्टार्ट, इसको इतना याद रखो, प्रोड्यूसर से स्टार्ट होता है टेन परसेंट ला, ना कि टेन परसेंट ला सन से स्टार्ट होता है, ठीक है। अब जो भी एनर्जी, जो भी प्लांट्स होते हैं, जो प्रोड्यूसर्स होते हैं, जो सन को ट्रैप करते हैं, जितनी भी एनर्जी सन सन एनर्जी होती है उसका सिर्फ वन परसेंट ही प्लांट्स ट्रैप करते हैं, उसका सिर्फ वन परसेंट एनर्जी प्लांट्स जो होते हैं प्रोड्यूसर्स यूज करते हैं, सिर्फ वन परसेंट, कहाँ से, सन से। लेकिन फिर जब प्रोड्यूसर के पास एनर्जी होती है, फिर जब उसके ऊपर कौन आता है, प्राइमरी कंज्यूमर आता है, जो प्रोड्यूसर से सिर्फ टेन परसेंट एनर्जी ट्रांसफर होती है किसके पास, सेकेंडरी प्राइमरी कंज्यूमर के पास। मतलब प्राइमरी कंज्यूमर जो होता है उसको सिर्फ टेन परसेंट एनर्जी ही मिलती है किससे, प्रोड्यूसर से, राइट। ये आपको याद रखना है। तो यहां पर टेन ठीक है। Next question is the percentage of solar radiations absorbed by all the green plants for the process of photosynthesis. देखो ये सनलाइट है, और ये अर्थ है, ठीक, और यहाँ पर प्लांट्स हैं, ठीक है ना। ये मैंने छोटा सा एक प्लांट बना लिया, एप्पल ट्री मैंने बना लिया, ठीक है। तो अब देखो ये सनलाइट कहाँ से आता है, ये सनलाइट सन से आता है, और इसको ट्रैप कौन करता है, इसको प्लांट्स ट्रैप करते हैं, मतलब प्रोड्यूसर्स ट्रैप करते हैं। अब क्वेश्चन पूछा जाता है कितना percentage of solar energy absorb करता है, कौन ग्रीन प्लांट्स एब्जॉर्ब कर लेते हैं, आपको बताना है। जितनी भी एनर्जी सनलाइट होती है उसका कितना परसेंट प्लांट्स यूज करते हैं, आपको बोलना है। अभी मैंने आपको बोला था वो होता है वन परसेंट, ना कि टेन परसेंट। टेन परसेंट ला तो दूसरा है, <clears throat> ये one percent, right. Next question है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर जो मुझे बताएगा वो टॉप हंड्रेड में आ जाएगा एसएसबी में। सिलेक्शन तो होगी डेफिनेटली, लेकिन जो करेगा इसको उसको टॉप हंड्रेड में आ जाएगा वो। <laughs> बोलो जल्दी, चलो मैं ही बताता हूँ, जिसने ठीक किया होगा अच्छा ही किया है। इन एन इकोसिस्टम, इसको मैं जूम करता हूँ क्वेश्चन को, अच्छे से पढ़ेंगे इसको। In an ecosystem the ten percent of energy available for transfer from one trophic level to another trophic level is in the form of, वो किस फॉर्म में है? मैकेनिकल एनर्जी के फॉर्म में। क्या मैकेनिकल एनर्जी ट्रांसफर होती है एक जगह से दूसरी जगह? क्या लाइट एनर्जी ट्रांसफर होती है एक जगह से दूसरी जगह, एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरी ट्रॉपिक? क्या केमिकल एनर्जी ट्रांसफर होती है एक लेवल से दूसरे? क्या हीट एनर्जी होती है ट्रांसफर होती है? अगर आपको याद होगा मैंने बोला था सन से जब प्लांट्स क्या करते हैं, एनर्जी को ट्रैप करते हैं, वो क्या होता है, वो लाइट एनर्जी होती है। अब फिर ये प्लांट क्या करता है, इस लाइट एनर्जी को ये कन्वर्ट करता है किसमें, केमिकल एनर्जी में। फिर जब प्राइमरी प्रोड्यूसर प्राइमरी कंज्यूमर आता है, ये किसको खाता है, प्रोड्यूसर को खाता है, और ये एक्चुअली केमिकल एनर्जी का ही ट्रांसफर होता है एक जगह से दूसरी जगह। I hope आपने करेक्ट आंसर टिक किया होगा, दैट इज केमिकल एनर्जी। अगर आपने मेरा जो PDF है उसको अच्छे से पढ़ा होगा और जो मैंने आपको लेक्चर्स बताया उसको अच्छे से सुना होगा विद कंसंट्रेशन, फुल फोकस के साथ, तो आप ये सभी क्वेश्चंस ठीक करोगे, राइट। मेरा एमसीक्यू सेशन यहाँ लाने का मतलब ऐसा नहीं है कि मैं एमसीक्यू लेकर आऊंगा आप टिक करते जाओ, नहीं। एमसीक्यू सेशन मेरा लाने का मतलब ये है कि आप कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज करो, बस यहाँ पर इसका मतलब यही होता है। एमसीक्यूज को एनालाइज करना, पेपर को एनालिसिस करना, दैट मीन्स कॉन्सेप्ट्स को सम, समझना, फिर से रिवाइज करना है थ्रू एमसीक्यूज, तो फिर नोट्स पढ़ने की फिर जरूरत भी नहीं पड़ती है। इसलिए एमसीक्यू सॉल्व करने से पहले ही क्या किया करो, नोट्स को पढ़ा करो दो तीन बार, फिर उन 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 कॉन्सेप्ट्स को अप्लाई करो, फिर नोट्स को लास्ट एग्जाम के लास्ट टाइम में फिर देखते रहो दो तीन बार, बस बात खत्म। चलो next, the pyramid of number is inverted in case of, मैंने आपको बताया था पिरामिड ऑफ नंबर मैंने बताया था इन्वर्टेड किसके केस में होता है, और अपराइट भी होता है। अपराइट का मतलब कुछ इस तरीके से होता है, बेस ब्रॉड होता है और टिप जो होता है वो नैरो होता है, ठीक है। और इन्वर्टेड का मतलब क्या मैंने बोला था, बेस जो होता है वो क्या होता है, टॉप जो होता है वो ब्रॉड होता है, बेस जो होता है वो नैरो होता है, इसको इन्वर्टेड बोलते हैं। ये भी मैंने आपको समझा था, ये इन्वर्टेड है। सबसे पहले दिमाग में आना चाहिए कि इन्वर्टेड का मतलब क्या है, ये हो गया। अब किस में जो होता है इन्वर्टेड है, मैंने आप अपने नोट्स में लिखवाया था, बताओ parasitic food chain, grassland food chain, forest है या लेक इकोसिस्टम है। इसका जो है, इसका आंसर जो है that is parasitic food chain. Notes पे देख लेना, आपको ये समझ में आएगा। अब आपको क्वेश्चन दिया है मैंने इसमें, देखो क्वेश्चन का आपको क्या ढूंढना है, आपको क्या खुद पढ़ना है, नेट पे चेक करना है, आपको ग्रासलैंड इकोसिस्टम देखना है, क्या ग्रास पैरामिड ऑफ नंबर जो है, पैरामिड ऑफ नंबर किस लिए, ग्रासलैंड इकोसिस्टम के लिए आपको ये होमवर्क है कि ये लिखना है आपको, क्या ये इन्वर्टेड होता है या अपराइट होता है, तो ये इसके सामने ही लिखना आपको खुद नोट्स पे। पैरासिटिक फूड चेन मैंने बोला ये इन्वर्टेड होता है, पैरामीटर ऑफ नंबर की मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन पैरामीटर नंबर किस लिए, पैरासिटिक फूड चेन के लिए ये इन्वर्टेड होता है। इसी तरीके से ग्रासलैंड के लिए आपको बताना है पैरामीटर ऑफ नंबर भी, पैरामीटर ऑफ बायोमास भी और पैरामीटर ऑफ एनर्जी भी, ठीक है। यहाँ पर फिर फॉरेस्ट के लिए, फॉरेस्ट इकोसिस्टम के लिए आपको पैरामीटर ऑफ नंबर भी, पैरामीटर ऑफ बायोमास भी ढूंढना है। लेक इकोसिस्टम के लिए आपको पैरामीटर ऑफ नंबर भी ढूंढना है और पैरामीटर ऑफ बायोमास भी ढूंढना है, मतलब कैसे इन्वर्टेड है या अपराइट है, ठीक है। ये आपका होमवर्क हो गया अभी का, आज जब खत्म हो जाएगा। देखो एक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये मैंने वहां पर नहीं बोला, ये तो इसका इसका आंसर तो आप करोगे, ये तो पता ही है, लेकिन कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट मैं यहाँ पर बोलूंगा। सबसे पहले आप क्वेश्चन पढ़ो, one of Eltonian pyramids have to be upright always. ऐसा कौन सा पैरामिड है जो कि ऑलवेज अपराइट होता है? क्या पैरामिड ऑफ बायोमास है, पैरामिड ऑफ एनर्जी है, पैरामिड ऑफ नंबर है या ऑल ऑफ the above? ठीक है, इसमें से हमेशा अपराइट कौन होता है, हमेशा के लिए अपराइट, ठीक है, कभी इन्वर्टेड नहीं। ऐसा कौन सा, ये मैंने बार बार वहां पर रिपीट किया था। इसको हम क्या नाम देते हैं, वो पैरामिड ऑफ एनर्जी होता है, क्योंकि एनर्जी क्या होती है, हमेशा अपराइट, पहले कम फिर पहले ज्यादा फिर कम फिर कम फिर कम फिर कम, इस तरीके से हमेशा अपराइट होता है एनर्जी, एनर्जी ट्रांसफर। ये तो टिक किया हमने, ये तो इसका आंसर है। अब देखो पैरामिड्स का दूसरा नाम बोला जाता है एल्टोनियन पैरामिड्स भी, याद रखना। अगर क्वेश्चन आ जाएगा पैरामिड्स का दूसरा नाम क्या होता है, उसको बोलता है हम एल्टोनियन पैरामिड्स। इकोलॉजिकल पैरामिड्स का दूसरा नाम एल्टोनियन पैरामिड्स भी नाम दिया जाता है। बस यहाँ पर मुझे यही समझाना था। इकोसिस्टम टर्म ने किसने, अब ये पैरामिड्स जो है ये किसने दिया है, एल्टोनियन ने दिया, इसलिए उनको एल्टोनियन पैरामिड्स नाम देते हैं। यहाँ पर एक और क्वेश्चन है, word ecosystem was coined by, ये भी नोट्स पे है, अगर आपने पढ़ा होगा जल्दी बताओ, इसको एक सेकंड लगना चाहिए। वर्ड इकोसिस्टम किसने कॉइन किया है, टेंसली ने, ये भी मैंने बताया था। कब किया था, वो भी नोट्स पे लिखा हुआ है। Next question is biotic component includes. अगर पहला लेक्चर आपने याद रखा होगा, फर्स्ट लेक्चर जो दिया था मैंने Ecology Environment पे, उस पे मैंने आपको बोला था बायोटिक कंपोनेंट और एबायोटिक कंपोनेंट। मुझे यहां पर बताओ कि बायोटिक कंपोनेंट कौन सा है इनमें से, क्या प्रोड्यूसर है, क्या कंज्यूमर है, क्या प्रोड्यूसर और कंज्यूमर ओनली है, क्या प्रोड्यूसर कंज्यूमर और डिकम्पोजर बायोटिक में आता है। I hope आपने इसका आंसर राइट किया होगा। बायोटिक का मतलब होता है जिसके पास लाइफ होती है, जो लिविंग होता है। प्रोड्यूसर्स भी लिविंग होता है, कंज्यूमर्स भी लिविंग होता है, लेकिन यहाँ पर डिकम्पोजर्स भी, हाँ इनके पास भी लाइफ होती है यार। तो यहाँ पर producer, consumer, decomposer all are biotic, right. इसमें ज्यादा नहीं सोचना था। The last organism of the food chain are generally, अगर आपको पता होगा फूड चेन के बारे में तो आपको इसका बताना है लास्ट ऑर्गेनिज्म कौन सा होता है। लास्ट में सबसे जो सबके लास्ट पे आता है फूड चेन का, सपोज मैं लिख रहा हूं A B C D E F, ठीक है, तो इनमें से कौन सा सबसे लास्ट पे आ जाएगा, ठीक है, तो वो तो एफ होगा। इसका मतलब यहां पर आपको दिया है फोटोसिंथेटिक प्लांट्स, हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स और टॉप कार्निवोर्स। इसमें से कौन सा है जो सबसे लास्ट पे आता है फूड चेन में? जल्दी बताओ। You have five seconds, right, think about it and get the right answer, right. चलो सबसे पहले अगर आप याद रख पता होगा, देखो मैं इसको समझाऊंगा, आपने आंसर ठीक किया होगा I hope. अब देखो आ, क्या करना है, सबसे पहले प्लांट्स होते हैं, फोटोसिंथेटिक प्लांट, जिनको आप क्या बोलते हो, प्रोड्यूसर्स, हो गए यहां पर। उसके बाद आते हैं कंज्यूमर्स, ये हो गया प्रोड्यूसर्स। उसके बाद प्राइमरी कंज्यूमर्स आएंगे, प्राइमरी कंज्यूमर्स, ध्यान से देखो, प्रोड्यूसर्स के बाद प्राइमरी कंज्यूमर आएगा। लेकिन वो प्राइमरी कंज्यूमर, सपोज मैं गोट लेता हूं जो किसके ऊपर डिपेंड है, इस ग्रास के ऊपर, इस प्लांट के ऊपर डिपेंड है, ग्रास को खाता है, प्लांट को खाता है। और इस गोट को हम नाम देते हैं हम हर्बीवोर। याद रखो, इसको हम नाम देते हैं हम हर्बीवोर, या रैबिट में रखूंगा, इसको हम नाम देते हैं हम हर्बीवोर। हर्बीवोर का मतलब जो ग्रास, जो प्लांट्स के ऊपर डिपेंड होता है उसको हम हर्बीवोर देते हैं। फोटोसिंथेटिक प्लांट का मतलब एक प्रोड्यूसर होता है जो फूड को प्रिपेयर करता है। दूसरा हर्बीवोर का मतलब क्या होता है, एक ऐसा ऑर्गेनिज्म होता है, एक ऐसा एनिमल होता है जो किसके ऊपर डिपेंड होता है, प्लांट्स के ऊपर डिपेंड, उसको हर्बीवोर बोलते हैं। फिर नेक्स्ट मैं लिखता हूं सेकेंडरी कंज्यूमर। सेकेंडरी कंज्यूमर जो होता है ये कौन होता है, जो कि मीट खाता है, ठीक है, कार्निवोर। कार्निवोर जो कि किसके ऊपर होता है, प्राइमरी कंज्यूमर के ऊपर डिपेंड होता है। फिर आता है टर्शियरी कंज्यूमर, जो किसके ऊपर डिपेंड होता है, कार्निवोर के ऊपर डिपेंड होता है। तो यहां पर मैंने लिखा प्रोड्यूसर, फिर प्राइमरी कंज्यूमर, सेकेंडरी कंज्यूमर और टर्शियरी कंज्यूमर। ये प्राइम सेकेंडरी कंज्यूमर का मतलब होता है कार्निवोर और टर्शियरी कंज्यूमर का मतलब होता है टॉप कार्निवोर।
ठीक है, तो सबसे लास्ट पे कौन है? टर्शियरी कंज्यूमर, और you can say the top carnivore. तो सबसे लास्ट पे इस केस में टॉप कार्निवोर होता है। I hope you are getting me. एक एग्जांपल मैं आपको शॉर्ट में देता हूं। यहां पर ये ग्रास है, ग्रास के ऊपर कौन आता है? गोट आता है, वो ग्रास को खा लेता है। और इस गोट को कौन आता है? फॉर एग्जाम्पल डॉग आएगा, इस गोट को खा लेगा। इस डॉग को कौन खाएगा? वुल्फ खा लेगा। और इस वुल्फ को कौन खाएगा? टाइगर खाएगा। तो बात खत्म यहाँ पर, ठीक है। इसका मतलब गोट को हर्बीवोर बोलो, ये क्या खाता है? घास खाता है। और डॉग ने किसको खाया? गोट को खाया। तो that means इसको क्या बोलेंगे आप? कार्निवोर बोलेंगे। और यहाँ पर इसको भी कार्निवोर बोलेंगे, और ये बन गया टॉप कार्निवोर। बस इतना आपको याद रखना है। इस तरीके से आपको एनालिसिस करनी है चीजों को। आपके पास क्वेश्चन है, आपको पढ़ो इसको। The best arrangement of an energy system consist of. देखो इसने क्या बोला, एनर्जी सिस्टम की इसने बात की है यहाँ पर, कहां से कहां तक। एक्चुअली इसने ये दिया है, क्या बोलते हैं उसको यार, एक फूड चेन दिया है। इसमें आपको बोलना है कि एनर्जी ट्रांसफर कहां से कहां होता है। सबसे पहले इसने यहां पर लिखा है, ये कोई अरेंजमेंट नहीं है, यहां पर इसने रैंडमली दिया है। सबसे पहले हाक, उसके बाद स्नेक्स, माइस, ग्रास। आपको ऑर्डर बताना है, सबसे पहला क्या आना चाहिए, उसके बाद सबसे लास्ट पे कौन आना चाहिए। फूड चेन बना लो, इस अरेंजमेंट को करेक्ट करो in the terms of food chain या एनर्जी ट्रांसफर में। सबसे पहले क्या आना चाहिए? सबसे पहले हमेशा क्या होता है एनर्जी सिस्टम में? प्रोड्यूसर होता है। प्रोड्यूसर इसमें कौन है? ग्रासेस हैं, जो खुद अपना फूड तैयार करते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन ए और ऑप्शन सी करेक्ट है, तो ऑप्शन बी और ऑप्शन डी एलिमिनेट हो गया, बात खत्म। मेथड ऑफ एलिमिनेशन लगा लो अगर आपको ज्यादा पता नहीं है। ये हो गया एक। मैं यहां पर ट्रिक्स भी आपको सिखा रहा हूं ना कि किस तरीके से एमसीक्यू किया जाता है। नेक्स्ट, तो ग्रास तो यहां पर है, यहां पर ग्रास, ठीक। फिर यहां पर बोलो, फिर स्नेक और माइस है, ठीक है, और यहां पर माइस हाक दिया है। मुझे जरा बताओ लास्ट पे कौन होता है? लास्ट पे, सबसे लास्ट पे अगर आपको याद होगा, ग्रास तो पहले है और सबसे लास्ट पे हाक होता है, ठीक है। अगर आपको याद होगा सबसे लास्ट पे क्या होता है? हाक्स होता है। तो that mean सबसे पहले इसका ऑप्शन जो होगा that is B होगा। बीच वाले दो को अब छोड़ो, ये वाले दो को छोड़ो या ये वाले दो को छोड़ो, बस इतना आपको याद रखना। स्नेक लास्ट पे नहीं आता है, लास्ट पे हाक आएगा। जैसे ईगल होता है, हॉक होता है, ये सबसे लास्ट पे आता है, ठीक है ना। तो ये किसको खाता है? फिर स्नेक को खाता है या माइस को खा लेता है, तो डायरेक्टली यहाँ पर इस तरीके से आ जाएगा। तो सबसे पहले ग्रास, लास्ट पे हाक आएगा, तो आप डायरेक्टली आंसर को टिक कर सकते हो। नेक्स्ट, जो इसका आंसर करेगा, जो इसका आंसर करेगा वो जो है टॉप टेन में आ जाएगा, ये गारंटी है। जो इस क्वेश्चन को करके देगा मुझे। पहले क्वेश्चन को समझो, क्वेश्चन को समझना है बस, यहां पर मेरा मकसद यही है। If a fish, sorry, if a big fish eat small fish, तो दैट मीन्स सबसे पहले मैं लिखूंगा बिग फिश किसको खाता है, स्मॉल फिश के ऊपर डिपेंड है, ये मैं लिख रहा हूं, इस तरीके से आना है। If a big fish eat small fish, ठीक, which eats hydra, small fish किसके ऊपर डिपेंड है, हाइड्रा के ऊपर, ठीक है। ये सारा सारे आ, आ, ये सारे क्या बोलते हैं स्पीशीज जो है ये किस में है, ये एक्वेटिक इकोसिस्टम में है, ठीक है, हाइड्रा, ठीक। Who in turn eats water flies, अब ये हाइड्रा किसको खाता है, ये वाटर फ्लीज को खाता है, ठीक है। ये हो गया। बोला जाता है बिग फिश किसके किसके ऊपर डिपेंड है, स्मॉल फिश के ऊपर। स्मॉल फिश किसके ऊपर डिपेंड है, हाइड्रा के ऊपर। हाइड्रा किसके डिपेंड है, वाटर फ्लीज के ऊपर। ये हो गया। Water flies in turn eats phytoplanktons, water flies किसको खाता है, फाइटोप्लैंक्टन्स। ये प्लांट स्पीशीज होती है, कहां पर, पानी के अंदर। फाइटो, जू प्लैंक्टन्स का मतलब एनिमल्स होता है, तो यहां पर फाइटोप्लैंक्टन्स की बात की जा रही है पानी के अंदर। तो ये एक चेन हमने बना लिया। अब क्वेश्चन बोला जाता है इन दिस चेन, इस चेन में बताओ वाटर फ्लीज क्या है, वाटर फ्लीज क्या है, जल्दी बताओ। क्या ये प्रोड्यूसर है, क्या ये कंज्यूमर है? हाँ ये कंज्यूमर है, डेफिनेटली कंज्यूमर है ये, क्योंकि ये किसके ऊपर डिपेंड है, फाइटोप्लैंक्टन्स के ऊपर है। जब फाइटोप्लैंक्टन्स की ये पहला नंबर हो गया, ये दूसरा नंबर हो गया, तीसरा नंबर हो गया, चौथा नंबर हो गया, फिफ्थ नंबर हो गया, इस तरीके से बनेगा ना फूड चेन हमारा, एक ऑर्गेनाइजेशन इस तरीके से बनेगी। अब फाइटोप्लैंक्टन्स ये प्लांट्स होते हैं जो फूड प्रिपेयर करते हैं पानी के अंदर, पानी में होता है, इनको बोलते हैं फाइटोप्लैंक्टन्स। तो दैट मीन्स ये फूड प्रिपेयर करते हैं, इसके ऊपर जितने भी डिपेंड होंगे वो क्या बनेंगे, तो फाइटोप्लैंक्टन खुद क्या बना, अब प्रोड्यूसर बना, इसके ऊपर जो भी डिपेंड होगा वो क्या बनेगा, कंज्यूमर बनेगा। तो सबसे अब चेन बनाकर इसका पहला सीरियल किसका आता है, अब फाइटोप्लैंक्टन्स के बाद वाटर फ्लीज। तो ये यही पर बोल रहा है वाटर फ्लीज का मतलब क्या है, इसको आपको बोलना है ये प्राइमरी कंज्यूमर है, ये बन गया फिर सेकेंडरी कंज्यूमर, ये बन गया टर्शियरी कंज्यूमर, और ये क्या बन गया उससे ऊपर ऊपर जो है कंज्यूमर ये बन बन ये भी कंज्यूमर बन जाता है। आ रही बात समझ। तो यहां पर अगर आप ध्यान से देखोगे ये प्राइमरी कंज्यूमर है। यहां पर अगर क्वेश्चन बोला जाएगा हाइड्रा क्या, आपको बोलना है सेकेंडरी कंज्यूमर, ठीक है, और फिर टर्शियरी कंज्यूमर ये बन जाएगा। टॉप कंज्यूमर कौन बनेगा, आपको बोलना है बिग फिश। आई होप ये सिस्टम आपको समझ आएगा। तो आपको टिक किसको करना है, ये प्राइमरी कंज्यूमर है, दैट्स इट, बस बात खत्म।
Ecosystem comprises of both abiotic and biotic components. Ecosystem में दोनों कंपोनेंट्स आते हैं, बायोटिक भी होता है और एबायोटिक भी होता है। As you all know ecosystem has two components, ठीक है। Biotic component of an ecosystem consist of, अब बायोटिक कंपोनेंट कौन कौन सा इकोसिस्टम होता है? क्या प्रोड्यूसर होता है, क्या कंज्यूमर होता है, क्या डिकम्पोजर होता है, क्या सभी होते हैं? इसका आंसर जल्दी आप करो, आपने किया होगा। इसका आंसर जो है that's all of the above, ये सभी क्या है, कंज्यूमर्स हैं, सॉरी बायोटिक हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हाँ यहां पर अच्छा क्वेश्चन है, Autotrophic organisms, that's green plants which capture solar energy to synthesize organic food are called. Autotrophs. Auto का मतलब होता है सेल्फ, ट्रॉप्स का मतलब प्रिपेयर, जो खुद अपना फूड प्रिपेयर करते हैं। मतलब एग्जांपल इसने बोला green plants which capture solar energy to synthesize organic food, जो सोलर एनर्जी को ट्रैप करते हैं, कैप्चर करते हैं और ऑर्गेनिक फूड बनाते हैं, उनको हम क्या नाम देते हैं? क्या वो प्रोड्यूसर्स हैं, कंज्यूमर्स हैं, डिकम्पोजर्स हैं और नन ऑफ these? उनको क्या बोलते हैं? I hope आपने इसका आंसर ठीक किया होगा। इसका आंसर जो that is producer, green plants को प्रोड्यूसर। ऐसे क्वेश्चंस एसएसबी में 110% पूछा जाएगा, ये गारंटी है। इनको सिली क्वेश्चंस बोलते हैं, बहुत आसान वाले क्वेश्चंस होते हैं ये, जहां पर आपको बहुत केयरफुली पढ़ना पड़ता है। Food chain refers to, food chain का मतलब क्या होता है, फूड चेन की मीनिंग क्या है? A number of human beings forming a chain of food. क्या ह्यूमन बींग्स सिर्फ फूड चेन बनाते हैं? क्या हम ह्यूमन बींग्स एक दूसरे के ऊपर डिपेंड है? नहीं। Next, the transfer of food energy from producer to consumer. क्या एनर्जी ट्रांसफर होता है प्रोड्यूसर से कंज्यूमर में? Next, animals near a source of food, जो भी एनिमल है वो फूड सोर्स के नजदीक है, जहां से वो फूड खाते हैं उसके ऊपर है, उसके नजदीक है। यहां पर नन ऑफ the above. बताओ, ये होता है transfer of energy from producer to consumer. फिर इसी तरीके से किसके पास चला जाता है? Decomposer, sorry producer consumer, primary consumer, secondary consumer. इसको मतलब यही होता है, प्रोड्यूसर टू कंज्यूमर का मतलब होता है primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer. मतलब प्राइमरी कंज्यूमर का मतलब फिर सेकेंडरी कंज्यूमर, ठीक है, इसको मतलब carnivore, herbivore, carnivore, top carnivore, इस तरीके से आप याद रखो। देखो, एक होता है प्राइमरी कंज्यूमर, दूसरा होता है सेकेंडरी कंज्यूमर, दूसरा होता है टर्शियरी कंज्यूमर। इसका अलग अलग नाम, प्राइमरी कंज्यूमर को क्या बोलते हैं हम? हर्बीवोर। इसको हम क्या बोलते हैं? कार्निवोर। इसको हम क्या बोलते हैं? टॉप कार्निवोर। बस दैट्स इट, ये भी याद रखो इस तरीके से। तो इसका आंसर बी है। <clears throat> A group of interconnected food chains is called, मैंने बोला नेटवर्क ऑफ फूड चेन्स, मतलब इंटरकनेक्टेड फूड चेन्स का मतलब नेटवर्क ऑफ फूड चेन्स। उनको हम क्या नाम देते हैं? क्या वो पिरामिड ऑफ एनर्जी है, क्या वो फूड वेब है, क्या फूड साइकिल है, क्या कॉम्प्लेक्स फूड चेन है? A group of interconnected food chains is called, simple सा सेंटेंस है, इसमें इतना ज्यादा सोचना नहीं है, उसको हम बोलते हैं फूड वेब।
कॉम्प्लेक्स फूड वेब को छोड़ो, फूड वेब हमेशा कॉम्प्लेक्स ही होता है, लिखने की जरूरत नहीं है, तो इसका आंसर जो आएगा food web, right. The energy which is utilized by living world is primarily, living world का मतलब प्लांट्स और एनिमल्स कौन सी एनर्जी का यूज करते हैं। अगर आपने लिविंग वर्ल्ड ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, एक चैप्टर था लिविंग वर्ल्ड बायो में, लिविंग वर्ल्ड मतलब plants and flora fauna, plants and animals का यूज किया जाता है। तो कौन सी एनर्जी का, का यूटिलाइज करते हैं लिविंग वर्ल्ड में, किस एनर्जी का यूटिलाइज होता है? क्या हीट एनर्जी होती है, क्या इलेक्ट्रिसिटी हम इनको देते हैं, क्या लाइट एनर्जी का यूज करते हैं, क्या काइनेटिक एनर्जी का यूज? आई होप आपने इसका यूज किया होगा, इसका आंसर किया होगा, दैट्स लाइट एनर्जी, फोटोसिंथेसिस फोटोसिंथेसिस सब कुछ करने के लिए। Flow of energy is always, energy flow क्या है हमेशा, इसका आंसर क्या आएगा? यूनिडायरेक्शनल। ये पता नहीं फिर से कहां से आ गया। हाँ, जो इसका आंसर मुझे देगा वो समझो कि वो कभी फेल नहीं होगा। हाउ मच अमाउंट ऑफ, ध्यान से समझो, how much amount of light is used by the production process by plants, कितना amount of energy plants use करते हैं जब भी वो किसी चीज को प्रोड्यूस करते हैं, फूड को प्रिपेयर करते हैं, ऐसा समझो कितना क्वांटिटी ऑफ एनर्जी को यूज करता है, लाइट एनर्जी को यूज करता है। क्या वन टू फाइव परसेंट के आसपास, five to ten, twenty to forty, more than seventy, कितना एनर्जी वो सनलाइट से ट्रैप करता है। आई होप आपने इसका आंसर किया होगा, क्योंकि मैंने पीछे भी बोला आपको वो वो था वन परसेंट, लेकिन अब यहाँ पर ऑप्शंस के हिसाब से हमें ढूंढना है। यहाँ पर वन परसेंट तो है ही नहीं, यहाँ पर वन टू फाइव परसेंट, इसका आंसर आ जाएगा one to five percent, that's it. हाँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये मैंने नहीं बोला, ये मुझे पिछले लेक्चर में बोलना था, लेकिन वो वीडियो लेक्चर ही स्टॉप हो गया था बीच में। एक्चुअली मुझे शायद मैंने बोला भी था, मुझे याद नहीं है, बट यहाँ पर आपको याद रखना है, the river mouth ecosystem is called as, river mouth ecosystem का, का क्या नाम है यहाँ पर, उसको हम क्या नाम देते हैं? Lotic, lentic, none of these, या एस्चेरियन, एस्चेरी जिसको आप बोलते हैं। रिवर माउथ इकोसिस्टम का नाम देते हैं हम एस्चेरी। अब समझो एस्चेरी का मतलब क्या होता है। देखो ये एक ओशन है, ये ओशन है, ऐसे बनाऊंगा मैं यार, ये एक ओशन वाटर है, यहाँ पर ओशन वाटर है, ठीक है। तो ये यहाँ पर फील्ड है, यहाँ पर रिवर्स फ्लो होते हैं। जब रिवर फ्लो होता है, रिवर फ्लो होता है, रिवर फ्लो होता है, लेकिन रिवर अपना पानी कहाँ पर डाल देता है? ओशंस के अंदर डालता है। वो लोकेशन जहाँ पर रिवर वाटर मिल जाता है ओशन वाटर के साथ, उस लोकेशन को हम नाम देते हैं एस्चुरीन। और यहाँ पर जो होता है काफ़ी ज़्यादा फिशेस होती है यहाँ पर, तो इसका मतलब रिवर माउथ इकोसिस्टम को हम क्या नाम देते हैं? हम एस्चुरीन का नाम देते हैं।
इसका आंसर मुझे बताओ। The correct answer, the correct sequence of components through which energy may pass from initial source through an ecosystem is. Correct sequence आप बताओ कि जो एनर्जी, क्वेश्चन को आप सिर्फ समझना, आपको ज्यादा ऑप्शन पे ध्यान मत दो, फिलहाल क्वेश्चन को समझो। क्वेश्चन बोल रहा है correct sequence of components through which energy may pass from initial source through an ecosystem. एक करेक्ट सीक्वेंस बताओ कि एनर्जी जब पास होती है एक इनिशियल सोर्स से, जब एक इनिशियल सोर्स से एनर्जी पास होती है फिर किस लेवल तक वो जाता है, किस तरीके से वो पास होता है, आगे आगे क्या होता है, वही आपको ढूंढना है। सबसे पहले क्या होता है, कहाँ से एनर्जी आती है, फिर कहाँ चला जाता है। ये बोल रहा है यहाँ पर कहाँ से आते हैं, यहाँ पर ये बोला, बोला जाता है ऑप्शन ए में, क्या सन एनर्जी से आती है पहले, सबसे पहले बात, क्या स्पेस से आता है, क्या सन से आता है, क्या सन से आता है। स्पेस को छोड़ो, बात खत्म। तीन ऑप्शंस आपके पास है ए सी डी। उसके बाद सन का एनर्जी कौन यूज करता है, क्या फिर स्पेस यूज करता है इस एनर्जी को, नहीं यूज करता, ये एलिमिनेट हो गया। क्या यहाँ पर स्पेस यूज करता है, नहीं यूज करता है। सन के बाद ऑटोट्रॉप्स होते हैं जो खुद प्रिपेयर फूड करते हैं, उसके बाद हिटेरोट्रॉप जो ऑटोट्रॉप्स के ऊपर डिपेंड होता है, फिर Environment और फिर स्पेस। बस यहाँ पर आपको ये याद रखना है, ठीक है। I think इस क्वेश्चन में थोड़ा सा मुझे भी डाउट है, ये क्या बोल रहे हैं, the correct sequence of components through which energy may pass from initial source, initial source से सन से निकल के, ठीक है, सन से तो निकलेगा, फिर स्पेस में आ जाएगा, फिर Environment में आ जाएगा, फिर ऑटोट्रॉप में आ जाएगा, फिर हिटेरोट्रॉप में आ जाएगा। सन से निकलेगा, स्पेस में जाएगा, Environment जाएगा, हिटेरोट्रॉप और ऑटोट्रॉप। हाँ, इसका डी आंसर करो, I think इसका डी आना चाहिए, क्योंकि सन से आ जाएगा, सन से निकल के तो स्पेस में ही आ जाएगा, स्पेस में आने के बाद फिर एक Environment में आ जाता है, Environment फिर प्लांट्स होते हैं ऑटोट्रॉप्स, फिर उस हिटेरोट्रॉप्स चला जाएगा। इसका डी करो, ठीक है, राइट। चलो अब क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, next question is the first trophic level in any kind of food chain is always a green plant. क्यों ग्रीन प्लांट होता है, ऐसा क्या होता है कि हमेशा जो भी ट्रॉपिक लेवल स्टार्ट होता है फूड चेन का, ठीक है, of any kind of food chain is always green plant. ऐसा रीजन बताओ आपके जो भी ट्रॉपिक लेवल होता है, फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल होता है फूड चेन में, वो हमेशा ग्रीन प्लांट होता है, ऐसा क्यों होता है? आंसर आपके पास है because of their wide distribution, दे अलोन, मतलब किसकी बात करें, ग्रीन प्लांट्स। क्या ग्रीन प्लांट्स की वाइट डिस्ट्रीब्यूशन ज़्यादा होती है? क्या they alone have the capacity to fix atmospheric carbon dioxide in presence, क्या सिर्फ यही एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड को क्या करते हैं, ट्रैप करते हैं, ठीक है, atmospheric fix atmospheric carbon dioxide, ठीक है। क्या of their richness in chlorophyll, क्या इसमें क्लोरोफिल है, of their capacity to convert light energy to chemical energy, बताओ जरा ऐसा क्यों होता है, प्लांट्स ऐसा करते हैं, जल्दी बताओ। क्योंकि प्लांट्स क्या करते हैं, ये ही क्या करते हैं, इनकी कैपेसिटी होती है, ये लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। यहां पर इसका आंसर जो है, देखो इन प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ इसने लिखा है, इसको सीधे क्रॉस करोगे क्योंकि यहां पर ये ऑप्शन बिल्कुल एलिमिनेट हो जाएगा। यहां पर क्लोरोफिल को छोड़ो, यहां पर जो है इसका ये लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। दैट्स वाई हमेशा क्या होता है, फूड चेंज होता है ऑलवेज एक ग्रीन प्लांट से स्टार्ट होता है। अब हम आ जाएंगे मोस्ट, ये एसएससी का क्वेश्चन पूछा गया है, most which of the following represent the most complex trophic level, सबसे कॉम्प्लेक्स ट्रॉपिक लेवल कौन सा होता है? क्या कम्युनिटी होती है, पॉपुलेशन होता है, इकोसिस्टम होता है, स्पीशीज? इसका आंसर आप याद रखो सीधे ये इकोसिस्टम होता है। इसका आंसर जो है that is ecosystem. Complex eco, जितना भी ट्रॉपिक लेवल होता है सबसे कॉम्प्लेक्स ट्रॉपिक लेवल जो होता है वो इकोसिस्टम का होता है, ठीक है। ये आप खुद देखोगे, ये भी आप खुद देखोगे, ये भी इसका खुद देखोगे आप। आ, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड हो, रुको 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 रुको, ये भी मैंने आपको बोला है, हाँ ठीक है। चलो ये आप खुद देखोगे, ये मैं PDF में प्रोवाइड करूंगा क्योंकि मैंने पीछे रिपीट किया है। अच्छा कहाँ गया यार, हाँ क्वेश्चन है आपके पास, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब हम Ecological succession की तरफ आ रहे हैं ना। In ecological, in ecological succession the intermediate developmental phase is known as, जो इंटरमीडिएट स्टेजेस होती है, जो मैंने आपको बोला था जो बीच वाली स्टेजेस होती है उनको क्या नाम बोलते हैं, मतलब इंटरमीडिएट डेवलपमेंटल फेजेस को क्या नाम दिया जाता है? क्या उनको इकाइसिस का नाम दिया जा, जाता है, क्या क्लाइमैक्स कम्युनिटी बोलते हैं इसको, क्या न्यूडेशन बोलते हैं इसको, क्या सीर उसको नाम देते हैं? जो इंटरमीडिएट जो होता है उनको क्या नाम देते हैं? The in ecological succession the intermediate developmental phase is known as, उसको क्या नाम देते हैं हम? उसको हम सीर्स का नाम देते हैं, ये आपको पता ही होगा, ठीक है। सिरल स्टेज, जो सिरल फेज होते हैं वो सीर हो गया, ये डी इसका आंसर है। Next, this is true about secondary succession, कौन सा इसमें से ट्रू है सेकेंडरी सक्सेशन? क्या ये फॉलो करता है प्राइमरी सक्सेशन को? क्या सेकेंडरी सक्सेशन जो है takes place on deforested site, मतलब पहले वहां पर फॉरेस्ट थे, फिर फॉरेस्ट को कट किया गया और उसके बाद जो है फॉरेस्ट कट करने के बाद वहां से एक सक्सेशन स्टार्ट होता है, उसको सेकेंडरी बोलते हैं। तीसरा, is similar to primary succession except that it has relatively स्लोअर पेस, क्या ये प्राइमरी सक्सेशन जैसा है? फोर्थ जो है begins in a bare rock, क्या सेकेंडरी सक्सेशन बेयर रॉक से स्टार्ट होता है? बताओ जल्दी आंसर। देखो सबसे पहले प्राइमरी सक्सेशन बेयर रॉक से स्टार्ट होता है, सेकेंडरी नहीं, तो ये ऑप्शन एलिमिनेट हो गया। क्या ये प्राइमरी सक्सेशन को फॉलो करता है? बिल्कुल भी नहीं करता है। क्या ये प्राइमरी सक्सेशन से प्राइमरी सक्सेशन से सिमिलर है और इसकी पेस स्लोअर होती है? ऐसा कुछ भी नहीं है। सेकेंडरी सक्सेशन की पेस जो होती है वो फास्ट होती है as compare to primary. Primary को बहुत टाइम लगता है मॉसेस को जनरेट होना, क्योंकि प्राइमरी जो होता है वो स्टार्ट होता है कहाँ से? बेयर रॉक से, तो उसको बहुत टाइम लगता है उस पर मॉसेस को डेवलप होना। लेकिन यहाँ पर जो होता है ये डिफॉरेस्ट, ऑलरेडी यहाँ पर फॉरेस्ट होते हैं, यहाँ फॉरेस्ट फॉरेस्ट्स होते हैं, लैंड होता है, यहाँ पर फॉरेस्ट होते हैं और फॉरेस्ट फायर हो जाता है। फॉरेस्ट फायर होने के बाद क्या होता है, वहां से जो इकोलॉजिकल सिस्टम स्टार्ट होता है उसको बोलते हैं हम सेकेंडरी सक्सेशन, राइट। अच्छा ये तो मैंने बताया आपको। ऑन सैंड, सैंड पे इकोलॉजिकल सक्सेशन को नाम क्या देते हैं? मैंने बोला था पानी से Ecological succession, Ecological succession अगर स्टार्ट होता है वाटर से उसको हम नाम क्या देते हैं? ये मैंने आपको बोला हाइड्रो आर्च या हाइड्रो हाइड्रो आर्च। तो अगर स्टार्ट होता है पानी से, लैंड से, वो भी मैंने बोला एक्स आर्च। अगर इकोलॉजिकल सक्सेशन सैंड से स्टार्ट होता है उसको हम नाम क्या देते हैं? सैंड से स्टार्ट होने को हम नाम देते हैं सेमोसीर। मोस्ट इंपॉर्टेंट है सेमोसीर, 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 ठीक है, याद रखो इसको, सेमोसीर सैंड से, एस एस याद रखो कोड, इसका पी साइलेंट रहता है, एस एस याद रखो, सेम सी सेम सैंड। अब यहां पर क्वेश्चन है order of basic processes involve in succession. Succession में जो है बेसिक प्रोसेस का ऑर्डर आपको बताना है। सबसे पहले क्या होता है, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद क्या होता है, ठीक है, आपको बताना है कि क्या क्या, मतलब ये एक्चुअली वो स्टेजेस की बात की जा रही है जो किसने बोला था, एक साइंटिस्ट, एक इकोलॉजिस्ट ने बोला था कि पांच स्टेजेस में इकोलॉजिकल सक्सेशन कंप्लीट। सबसे पहले कौन होता है? क्या सबसे पहले इन्वेजन होता है, क्या सबसे पहले न्यूडेशन होता है? यहां पर भी इन्वेजन, यहां पर भी न्यूडेशन, जल्दी बताओ। इसको थोड़ा सा सोचना आपको पड़ेगा। अगर स्टेप्स आपने याद रखा होगा जो मेरे नोट्स पे, आप इसको टिक कर सकते हो। इन्वेजन तो बिल्कुल नहीं होता। अच्छा यार इसको क्या हो गया, हाँ इन्वेजन तो बिल्कुल नहीं होता, इन्वेजन बिल्कुल नहीं होता। सबसे पहली बात, सबसे पहले क्या होता है, न्यूडेशन स्टार्ट होता है, ठीक। क्या न्यूडेशन के बाद सीधे स्टेबलाइजेशन होता है? अरे नहीं, स्टेबलाइजेशन लास्ट पे होता है। तो इसका ऑप्शन बचा क्या फिर, न्यूडेशन। इसका ऑप्शन क्या बचा फिर, डी ऑप्शन। अब देखो ये डी ऑप्शन को कैसे करना था। न्यूडेशन डेफिनेटली है किया आपने, और बीच वाला अगर आपको पता भी नहीं होगा, लास्ट पे हमेशा जो जो Ecological succession का जो लास्ट कम्युनिटी जो थे वो स्टेबलाइजेशन कम्युनिटी है। तो न्यूडेशन और स्टेबलाइज बीच में चल क्या रहा है, आपको उसको क्या करना था, लेकिन फिर भी हम समझेंगे। पहले न्यूडेशन होता है, फिर न्यूडेशन जब होता है उसके बाद कोई आता है ना उसको इन्वेड करने के लिए, फिर कंप्लीशन होता है, फिर कोई कोएशन, फिर रिएक्शन, कंप्लीशन कोएशन, फिर रिएक्शन होता है, फिर उसके बाद स्टेबलाइजेशन होता है। आपको इसमें ढूंढना था सबसे पहला वाला न्यूडेशन और सबसे वाला स्टेबलाइजेशन, बीच में क्या चल रहा था मैं उसका मतलब ही नहीं था, इस तरीके से करना था। हाँ, most important process of the successful establishment of a species in a new area is known as. जो सक्सेसफुल एस्टेब्लिशमेंट होता है एक स्पीशीज एक न्यू एरिया में, एक नए एरिया में एक स्पीशीज आता है, उसको हम क्या बोलते हैं? क्या वो क्लाइमैक्स कम्युनिटी है, क्या वो बीच वाली स्टेजेस हैं, क्या इसको इकाइसिस का नाम बोलते हैं, क्या वो इन्वेजन बोलते हैं, इन्वेड करना किसी चीज को। लेकिन अच्छे तरीके से सक्सेसफुल एस्टेब्लिशमेंट जब किया जाता है वो कब किया जाता है? अगर आपको याद होगा मैंने आपको एक इकाइसिस का बोला था, जब सीड आता है और सीड जर्मिनेट होना शुरू हो जाता है और प्लांट बन जाता है, एक सक्सेसफुल प्लांट आ जाता है। बस इतना याद रखो इसको। In ecological succession final stable community कौन होता है? क्या क्लाइमैक्स है, अल्टीमेट है, फाइनल है, सिरल है? उसको हम क्या नाम देते हैं? जो फाइनल सॉरी जो फाइनल स्टेबिलिटी कम्युनिटी का Ecological succession में उसको उस कम्युनिटी का क्या एक पर्टिकुलर नाम दिया गया जो फाइनल स्टेज की होती है, उसको I hope climax community का ही नाम दिया जाता है, राइट? क्लाइमैक्स कम्युनिटी का ही नाम दिया जाता है। I hope यहां तक आपको समझ आया होगा। ज्यादा से ज्यादा शेयर करो और लाइक करो और कमेंट्स में क्या करो, मेंशन करो आपका स्कोर कितना है और ये भी बताओ कि सेशन कैसा लगा, कि आपको मजा आ रहा है या नहीं आ रहा है, और दूसरा कि आपको रिवाइज हो रहा है चीज़ें या नहीं हो रही है, राइट। और शॉर्ट नोट्स बनाया करो, मुझे टाइम नहीं मिलता है, अदरवाइज मैं शॉर्ट सेशन लाया <clears throat> नोट मेकिंग के लिए एक सेशन लाया होता मैंने, मुश्किल से ये टाइम मुझे एडजस्ट करना पड़ता आप लोगों के लिए, ठीक है। फिर भी मैं देखता हूँ बीच में से, ठीक है। Thank you so much for watching me.